तूफान के बाद सौ सेकेंड अधिक मृत, वर्षा हिट उत्तर प्रदेश, राजस्थान दस अंक। बारिश के साथ एक धूल तूफान कल उत्तर प्रदेश और राजस्थान में कहर बर्बाद हो गया। सौ सेकेंड ज्यादा लोगों की मौत हो गई। पेड़ों को उखाड़ फेंकने और घरों में फटकारने लगे। उत्तर प्रदेश में तिहत्तर लोगों की मृत्यु हो गई, उनमें से तैंतालीस अकेले आगरा में, पड़ोसी राजस्थान में यह आंकड़ा छत्तीस था। तूफान भी दिल्ली भर में बह गया, लेकिन राष्ट्रीय राजधानी से कोई नुकसान या क्षति नहीं हुई है। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने अपनी शोक व्यक्त की और कहा कि राज्यों को संकट से निपटने में मदद की पेशकश की गई है। आगरा ने तूफान का शिकार किया, तैंतालीस लोग जिले में मर रहे थे। अधिकारियों ने बताया कि बिजनौर ने तीन मौतें और सहारनपुर की सूचना दी। पूर्वी राजस्थान में जहां छत्तीस लोग मारे गए, अलवर, धौलपुर और भरतपुर सबसे खराब प्रभावित जिलों थे। भरतपुर जिले से अधिकतम नुकसान की सूचना मिली, जहां एक नौ लोग मारे गए। राजस्थान में कम से कम सौ लोग घायल हो गए हैं। तीव्र तूफान और बिजली ने पेड़ों को उखाड़ फेंक दिया, बिजली के तारों को तोड़ दिया और कई घरों के पतन का कारण बन गया। मरने वाले ज्यादातर लोग सो रहे थे जब उनकी छत तूफान में गिर गई थी। बुधवार की शाम को धूल तूफान और भारी बारिश ने दिल्ली को भी मारा। हवा की अचानक गड़गड़ाहट कुछ मिनट से अधिक समय तक चली, लेकिन हवाई अड्डे के संचालन को खत्म करने के लिए पर्याप्त था। दो अंतर्राष्ट्रीय उड़ानों सहित पंद्रह उड़ानें बदलनी थीं। भारत के विभिन्न हिस्सों में धूल के तूफानों के कारण जीवन की हानि से दुखी शोकग्रस्त परिवारों के लिए शोक जल्द ही घायल हो गए। अधिकारियों से संबंधित राज्य सरकारों के साथ समन्वय करने और उन लोगों की सहायता करने के लिए काम करने के लिए कहा गया है जो प्रभावित हुए हैं। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने कहा, तूफान ने छह दशमलव तीन शून्य बजे के बाद पश्चिमी उत्तर प्रदेश को मारा। अधिकारियों ने कहा कि यह बहुत अधिक तीव्रता का नहीं था, स्थानीय कारकों ने प्रभाव में भूमिका निभाई। श्री कुमार ने कहा।
सहारनपुर के लिए यह काफी तीव्र था, भले ही नुकसान अन्य क्षेत्रों की तुलना में अपेक्षाकृत कम था। उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ ने अधिकारियों से व्यक्तिगत रूप से राहत कार्यों की निगरानी करने और प्रभावित होने के लिए चिकित्सा सहायता प्रदान करने के लिए कहा है। उन्होंने यह भी चेतावनी दी कि अधिकारियों के हिस्से पर कोई लापरवाही बर्दाश्त नहीं की जाएगी। राजस्थान के मुख्यमंत्री वसुंधरा राजे ने कहा कि तूफान को आपदा घोषित कर दिया गया है और सभी तीन जिलों में राहत और बचाव अभियान चलाए जा रहे हैं। दोनों राज्यों के मुख्यमंत्रियों ने मृतकों के परिवारों को चार लाख रुपए और घायल प्रत्येक के लिए पचास हजार रुपए के मुआवजे की घोषणा की है। उत्तर प्रदेश में अगले दो दिनों में अधिक आंधी और तेज हवाओं की उम्मीद है, विशेष रूप से राज्य के उत्तरी हिस्सों में, अधिकारियों ने कहा है।
Holding my savior to keep my heart upon a shelf. Do you remember the things we said, the things we felt?